क्वेश्चन दिया है experimentally reducing a functional group can not be done by which one of the following reagent. ये आपके फोर रीजेंट दिए हुए हैं। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि इन चारों रीजेंट में कौन सा रीजेंट है जो आपका functional group को रिड्यूस नहीं करेगा। मतलब यह है कि आपको वो रीजेंट आइडेंटिफाई करना है जो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह नहीं काम कर रहा है, ठीक है। अच्छा, रिड्यूसिंग एजेंट क्या करते हैं, दूसरे सब्सटेंस को रिड्यूस करते हैं, और जिस सब्सटेंस का रिडक्शन होता है उस सब्सटेंस में या तो हम हाइड्रोजन ऐड करते हैं या तो ऑक्सीजन रिमूव करते हैं, ठीक है। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन या रिमूवल ऑफ हाइड्रो ऑक्सीजन क्या होता है, रिडक्शन रिएक्शन होता है। अब देखिए इन सभी रीजेंट में जो रीजेंट हाइड्रोजन रिलीज करेगा तो वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा, जो हाइड्रोजन रिलीज नहीं करेगा वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेगा। आप ऐसे समझ लीजिए कि जो रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं हाइड्रोजन रिलीज करते हैं, ठीक है, और जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, जैसे K M N four K two C R two seven D N F block element में पढ़ा होगा, ये नेसेंट ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, ठीक है, इस वजह से बेहतरीन ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करते हैं। अब देखिए जो फर्स्ट ऑप्शन में आपका रिजेंट डाला हुआ है ए ऑप्शन में जिंक और एसी के साथ में एच टू ओ डाला गया है, समझ में आता है। तो यहाँ पे रिएक्शन होगा तो जिंक जब एच टू ओ के साथ में रिएक्ट करेगा तो यहाँ से तो आपको मिल जाएगा H plus और ये आपका ओ एच मिल जाएगा, ओ एच माइनस आयन मिल जाएगा। जिंक ओ एच माइनस आयन के साथ में रिएक्ट करेगा और जिंक हाइड्रोक्साइड बनाएगा और ये हाइड्रोजन गैस रिलीज कर रहा है। लीजिए हाइड्रोजन गैस रिलीज किया, बैलेंसिंग करेंगे तो मल्टीप्लाई बाई टू कर लिया, तो ये मिक्सचर हाइड्रोजन गैस रिलीज कर रहा है, हाइड्रोजन रिलीज कर रहा है या हाइड्रोजन दूसरे सब्सटेंस को रिड्यूस करेंगे। तो आप बोल सकते हैं कि सर ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा, समझ में आता है। अच्छा, आगे जो ऑप्शन दिए हुए हैं बी ऑप्शन में, ये आपका प्लेटिनम क्या है, नोबेल मेटल, और ये आपका पैलेडियम क्या है, ये भी नोबेल मेटल। एक ही इसी की जगह आप निकल भी लीजिए, निकल हो गया और ये आपका एच टू हो गया, ये भी आपका नोबेल मेटल है। तो ये जो नोबेल मेटल हैं तो इन जनरल अदर सब्सटेंस के साथ में रिएक्ट नहीं करते, ये नोबेल मेटल इस वजह की इनकी रिएक्टिविटी ऑलमोस्ट नील होती है। अब होता क्या है कि ये जो रीजेंट बी एन सी में, खाली बी एन सी के बारे में बात कर रहा हूँ, तो ये जो नोबेल मेटल हैं ये सरफेस एरिया प्रोवाइड करते हैं। सरफेस एरिया मैं बी ऑप्शन को और सी ऑप्शन को इंक्लूड करता हूँ। तो ये नोबेल मेटल क्या करते हैं, ये सरफेस एरिया, डी ब्लॉक के एलिमेंट है, बेहतरीन कैटलिस्ट की तरह काम करते हैं सरफेस एरिया। ये आपका निकल भी हो सकता है या पैलेडियम भी हो सकता है ये, और ये आपका प्लेटिनम का भी सरफेस एरिया हो सकता है, ठीक है। अब इसके सरफेस एरिया में ये जो हाइड्रोजन गैस है क्या हो जाता है, एडजॉर्ब हो जाता है। मैंने एब्जॉर्ब नहीं बोला है, मैंने एडजॉर्ब बोला है, एडजॉर्ब। तो एडजॉर्प्शन, एडजॉर्ब कहाँ से आया, एडजॉर्प्शन से, और एडजॉर्प्शन कहाँ पे सीखा है, सरफेस केमिस्ट्री में। तो एडजॉर्प्शन हमेशा सरफेस फिनोमिना होता है, मतलब गैस जो होती है इस सरफेस के टॉप में एडजॉर्ब हो जाती है, चिपक जाती है, एक्यूमुलेट हो जाती है, आप ऐसे समझिए, ठीक है। तो इसके सरफेस एरिया में गैस हाइड्रोजन डले हुए हैं, इस सरफेस एरिया के अंदर नहीं जाएंगे, नहीं तो वो एब्जॉर्प्शन हो जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कोई अगर आपका अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन आएगा तो ये हाइड्रोजन क्या करेंगे, उसके पाई बॉन्ड को ब्रेक करके उसको सैचुरेशन में कन्वर्ट कर देते हैं। रिएक्शन आप लोगों ने पढ़ा होगा। जैसे ही आपका C H two double one, ये सी एच टू है और यहाँ पे मैंने रिजेंट ले लिया, निकल हो गया, ये एच टू है, तो क्या करेंगे, पाई बॉन्ड ब्रेक करेंगे, हाइड्रोजन हाइड्रोजन अटैच करेंगे और जो बनने वाला प्रोडक्ट हो जाता है सी एच थ्री, ये सी एच थ्री मिल गया, ठीक है, रिडक्शन हो गया। आप ऐसे बोल सकते हैं ये कार्बन माइनस टू है, यहाँ पर कार्बन क्या हो गया माइनस थ्री है, डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर हम हमेशा क्या होता है, रिडक्शन होता है, समझ में आता है। अच्छा, तो इस निकल जो निकल डला इसके सरफेस एरिया में हाइड्रोजन गैस है, ये हाइड्रोजन गैस अनसैचुरेटेड को सैचुरेटेड में कन्वर्ट कर देता है। तो ये गैस है, तो यहाँ पे अगर आप देखें ये भी रिड्यूसिंग एजेंट है, क्योंकि ये आपका सरफेस एरिया से हाइड्रोजन क्या करेंगे, जा करके अदर सब्सटेंस को रिड्यूस करते हैं। अच्छा, आप बोल सकते हैं कि सर ये भी तो मेटल है, ये मेटल मान लिया जाए कि डी ऑप्शन के बारे में अगर मैं बात करूं तो मेटल क्या है, ये सोडियम हो गया, ठीक है, सोडियम का सरफेस एरिया होना चाहिए, होना चाहिए, ऑफकोर्स होना चाहिए। अब इसके सरफेस एरिया में मैं यहाँ पर हाइड्रोजन होना चाहिए, ठीक है, हाइड्रोजन है इसके सरफेस एरिया में, अगर नोबेल मेटल की तरह यहाँ पर हाइड्रोजन गैस डला है। बट यहाँ पे अगर अब एक चीज़ ध्यान दें, ये जो सोडियम है ये नोबेल मेटल नहीं है, ये हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल है। Highly electropositive, electropositive, electro highly electropositive का मतलब ये हो गया कि ये बहुत ही ग्रेटर टेंडेंसी है इसके पास में इलेक्ट्रॉन लूज करने की, और इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद में पॉजिटिव चार्ज रखना चाहता है। हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल है, ये बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है। तो ज़्यादा रिएक्टिव होने की वजह से जो भी हाइड्रोजन इसके कांटेक्ट में आएगा तो उसको पकड़ करके रख लेता है, रिएक्शन करना शुरू कर देता है। तो जैसे हम रिएक्शन के बारे में बात करें तो ये जो आपका सोडियम है, जब हाइड्रोजन इसके कांटेक्ट में आएगा तो ये करता क्या है, सोडियम हाइड्राइड बना देता है, ठीक है। बैलेंसिंग करना चाहें तो मैं इसको मल्टीप्लाई बाई टू कर देता हूँ, ये आपका सोडियम हाइड्राइड हो गया। आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं, इस मिक्सचर ने हाइड्रोजन रिलीज किया, इसके सरफेस एरिया ने भी हाइड्रोजन रिलीज किया, यहाँ पर सरफेस एरिया, हाँ सॉरी, यहाँ पर निकल के सरफेस एरिया से हाइड्रोजन आकर के इसको रिड्यूस कर रहे हैं। पर इनकेस ऑफ डी ऑप्शन क्या आ रहा है, हाइड्रोजन तो है बट ये सोडियम जैसे हाइड्रोजन के कांटेक्ट में आता है तो ये सोडियम हाइड्राइड बनाता है, हाइड्रोजन को पकड़ के रख रहा है, ये रिलीज नहीं कर रहा है, हाइड्रोजन को पकड़ करके रख रहा है। तो जो मिक्सचर हाइड्रोजन रिलीज नहीं करेगा वो नॉन रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा। तो आप बोल सकते हैं कि सर ये डी ऑप्शन जो है, सिंस ये रीजेंट आपका हाइड्रोजन रिलीज नहीं कर रहा है, इस वजह से ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह नहीं काम करेगा। D option is the right answer.